भाभी से कर्ज लेने पहुंचा देवर और रच दिया ऐसा कांड जिसकी किसी ने भी कामना नहीं की थी। घटना को अगर पूरा जानना है तो आपको हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूं आपके सामने पंजाब के जालंधर की सच्ची घटना। यहाँ पर एक इलाका पड़ता है जो कि फिरोजपुर पड़ता है, वहाँ के एक गांव की सच्ची घटना है जहाँ पर एक परिवार जिसमें घर का मेन मुखिया जो होता है वो प्राइवेट जॉब करता है एक कंपनी में, और उसका बेटा भी एमबीए की पढ़ाई करने के बाद भी एक प्राइवेट जॉब करता है कंपनी में। पिता का नाम होता है सुभाष और बेटे का नाम होता है मनमोहन। दोनों अच्छी जॉब कर रहे हैं, अच्छे पैसे कमा रहे हैं। लड़के की शादी की उम्र है तो उसकी शादी हो जाती है और उसकी पत्नी के साथ वो बड़े ही आराम से रहते हैं। अब लड़के की उम्र करीबन चौंतीस साल है और लड़की जो उसकी पत्नी है जिसका नाम है पूजा, उसकी उम्र करीबन तीस साल है। दोनों जॉब के लिए जब जाते हैं ससुर और पति, तो घर पर वो महिला अकेली रहती थी पूजा। कोई प्रॉब्लम नहीं था, सब कुछ अच्छे से चल रहा था। लेकिन एक दिन ऐसा होता है कि वो दोनों जॉब के लिए जाते हैं, लेकिन जब शाम को मनमोहन घर आता है तो अपना घर का दरवाज़ा जब खटखटाता है तो कोई भी उसको खोलता नहीं है। पूजा घर में अंदर से नहीं आती है। इस चीज़ को सुनकर वो बहुत ही परेशान होता है, लेकिन वो जैसे ही अपने घर के दरवाजे को धक्का लगाता है तो वो दरवाज़ा खुल जाता है और जब घर में एंट्री करता है तो देखता है कि वहां पर बहुत ज़्यादा सामान फैला हुआ है और पूजा उसको कहीं भी दिखाई नहीं दे रही है। पहली बार तो इस चीज़ को सुनकर सोचकर वो बहुत परेशान हुआ, लेकिन जैसे ही उसने सारे घर में अपनी पत्नी को ढूंढा तो उसे उसकी पत्नी कहीं भी नज़र नहीं आती है। इतने में ही शाम के करीबन साढ़े छः बज जाते हैं और उसका ससुर यानी सुभाष लड़के का पिता भी अपनी जॉब से वापस आ जाता है। वो भी ढूंढता है अपनी बहू को, लेकिन कहीं भी पूजा का अता पता नहीं चलता है। तभी मनमोहन और सुभाष कॉलोनी में इधर उधर पूछते हैं कि क्या तुमने पूजा को देखा था? तो कॉलोनी वाले कहते हैं कि एक व्यक्ति को तो आते हुए हमने देखा था, लेकिन पूजा को कहीं भी जाते हुए नहीं देखा है। वो महिला पड़ोस की ही एक महिला थी जो कि उनके जानने वाली थी। वो कहती है कि मैंने दिन में तो पूजा को घर पर ही देखा था, आखिर कहाँ गई? तो वो ऐसे कहते कहते घर में आ जाती है और जब चारों तरफ उसको देखते हैं तो उसको बेड के गद्दे के नीचे से एक चोटी निकली हुई दिखाई देती है। जब वो चोटी को देखती है तो वो बेड के पास जाती है और गद्दे को हटाती है तो वो चोटी बेड के बॉक्स से बाहर निकल रही थी। तभी वो उसको बुलाती है उसके पति मनमोहन को और उस बेड को खोलती है। जैसे ही बेड खोलती है तो वहां पर मनमोहन अपनी पत्नी को उस अवस्था में देखकर बहुत ही परेशान हो जाता है और वो बेहोश हो जाता है।
तभी वहाँ के आस पड़ोस के लोग इकट्ठा होते हैं। उसका ससुर सुभाष, वो सभी उसको वहाँ से निकालते हैं और तुरंत पुलिस को कॉल किया जाता है। पुलिस मौके पर पहुँचती है, सबको अपने अंडर कंट्रोल लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजती है तो वहाँ पर साबित होता है कि इसकी गला दबाकर इसकी हत्या की गई है। जैसे ही ये बात उसको पता चलती है मनमोहन को, तो वो अपने पुलिस ऑफिसर से कहता है कि मेरी पत्नी को इंसाफ चाहिए, मेरी पत्नी के साथ जिसने भी इस शास्त्र को किया है उसको जरूर से जरूर आप सजा दीजिएगा। इस बात का पता उस लड़की के मायके में भी चलता है। मायके से उसका पिता चुन्नी सिंह आता है और वो भी उसके परिवार वाले भी आते हैं और वो सभी बहुत ज़्यादा परेशान और रोते हुए बिलखते हुए आते हैं कि आखिर हमारी बेटी के साथ ऐसा किसने किया। वो भी पुलिस ऑफिसर से मिलते हैं और कहते हैं कि तुम हमारी बेटी को जरूर इंसाफ दिलाना और इस केस की सख्ती से छानबीन कीजिए। पुलिस अपना काम बहुत ही ईमानदारी से और बहुत ही सख्ती से कर रही थी। सबसे पहले तो मनमोहन और उसकी पत्नी पूजा की कॉल डिटेल निकाली जाती है, जिनमें उनको कोई भी ऐसा नंबर नहीं मिलता है जिस पर पुलिस को शक जाए। अब पुलिस के हाथ खाली थे, पूजा की डेथ हो चुकी थी। आखिरकार केस को सॉल्व किया जाए तो कैसे किया जाए। तब करीबन इस प्रोसेस को होते हुए दो महीने निकल जाते हैं, लेकिन कोई भी कहीं पर भी कोई क्लू नहीं मिलता है। तब उसका पति जो मनमोहन है वो अपनी सेफ जब खोलता है जिसमें गहने रखे हुए थे, तो वो कहता है कि मेरी पत्नी के बहुत सारे गहने थे लेकिन वहां पर कुछ भी नहीं है, मुझे लगता है ये लूट का मामला है। वो ये बात पुलिस स्टेशन में बताता है तो पुलिस वाले अब इस एंगल से इसको जांचना शुरू करते हैं और वो जितने भी इलाके के ज्वेलर्स थे उन सभी से कहते हैं कि कोई भी इस तरीके की कोई ज्वेलरी आपके पास बेचने आए तो हमें जरूर बताइएगा। तभी तीसरे दिन ही एक व्यक्ति आता है जो कि उस ज्वेलरी को बेचने के लिए आता है। सुनार तुरंत पुलिस को कॉल करता है और पुलिस मौके पर पहुंचकर उस व्यक्ति को पकड़ लेती है और वहां पर मनमोहन को भी कॉल कर दिया जाता है। मनमोहन जैसे ही आता है और उस व्यक्ति को देखता है तो वो बहुत अचंभे में रह जाता है, क्योंकि वो जो लड़का था वो मनमोहन के मामा का लड़का था। वो उसको देखकर बहुत परेशान होता है। जब पुलिस उस मनमोहन उस जो उसके मामा का लड़का था उससे पूछताछ करती है तो वो कहता है कि ये तो मेरे जेवर थे और मैं पहले भी बेच चुका था, ये मेरे हैं, मुझे कुछ ज़रूरत है तो इसीलिए मैं इनको बेच रहा हूँ। लेकिन कहते हैं पुलिस जब अपनी पर आती है तो अच्छे अच्छे अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं और वैसे ही पुलिस यहाँ पर सख्ती से जब पूछताछ करती है तो वो सारी बातें बता देता है। वो बताता है कि मुझे नशे की लत है जिसकी वजह से मैं भाभी से कुछ पैसे मांगने गया था। भाभी ने दरवाज़ा खोला और मैं कमरे में बैठा हुआ था। तभी भाभी कहती है कि देवर मैं तुम्हारे लिए चाय बनाकर लाती हूँ, तुम बस थोड़ा इंतज़ार करो। और वो अपने जो गोदरेज थी जिसमें पैसे रखे हुए थे, जेवरात रखे हुए थे, उसको खुला छोड़कर चाय बनाने के लिए चली जाती है। उस देवर की नज़र जैसे ही उन जेवरात पर पड़ती है तो उसके दिमाग में वहीं उसी समय एक क्राइम जन्म लेता है और वो उन गहनों को इकट्ठा करके ले जाने की कोशिश करता है। वहीं पर पूजा वापस आती है किचन से जब निकल के, तो वो उससे लड़ने लगती है, कहती है कि तुम मेरे जेवर लेकर नहीं जा सकते। लेकिन कहते हैं जब कोई अपनी पर आता है तो वो जब जब जोर जबरदस्ती करता है तो उसमें वो पूजा का गला दबा देता है और जिसमें उसकी सांसें थम जाती हैं और सारे जेवर को लेकर भागने लगता है। तभी उसको एहसास होता है कि मैंने इस नशे की लत में क्या कर दिया है, कहीं मैं पकड़ा ना जाऊं। इसी डर से वो अपनी भाभी की लाश को बेड के अंदर छिपाकर वहां से भाग निकलता है, जिस वजह से वो दो महीने तक पुलिस की कार्रवाई से दूर रहा था, पुलिस की आंखों से दूर रहा था। लेकिन यहाँ पर मोहन की तहरीर पर उस मामा के लड़के को पकड़ लिया जाता है, उसको जेल में डाला गया है और यहाँ पर इस महिला को इस तरीके से इंसाफ मिला है। इस कहानी को लाने का सिर्फ मेरा एक ही उद्देश्य था कि आपका चाहे कोई सगा है या कोई भी है, इन सभी रिश्तों में कहीं ना कहीं शक की गुंजाइश रखें और अपने हर काम को सतर्कता से करें। जब भी आप घर पर अकेले हों, किसी भी गैर व्यक्ति को घर पर ना आने दें। अगर कोई आता भी है तो अगर आप सचेत रहते हैं तो शायद आप किसी क्राइम का शिकार होने से बच सकते हैं। बस हमारा एक ऐसा कदम हमने उठाया है जिससे हम अपने देश में क्राइम की दर को कुछ हद तक कम कर सकें। उसमें अगर आपको सपोर्ट करना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि हम ऐसी ही सच्ची घटनाएं आपके सामने ला सकें। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक कमेंट में ज़रूर लिखिएगा अपनी राय। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।